नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है powainews में। जोगेश्वरी vikroli लिंक रोड पर पवई के मिलिंद नगर इलाके में रोड पे काम चल रहा है, इसलिए mumbaitrafficpolice ने अन्य मार्गों का उपयोग करने की सलाह दी है। सुबह और शाम ऑफिस टाइम के वक्त ट्रैफिक जाम में फंसने से बचने के लिए ट्रैफिक पुलिस ने नागरिकों को यह सलाह दी है। पवई में आदि शंकराचार्य रोड पर शुरुआत से ही ट्रैफिक जाम रहता था। इस ट्रैफिक जाम को कम करने के लिए पूर्व और पश्चिम उपनगरों को जोड़ने वाले जोगेश्वरी vikroli लिंक रोड का निर्माण शुरू किया गया था। इस काम की वजह से आने वाले कई सालों तक इस रूट पर यात्रियों का सफर ट्रैफिक जाम में चलता रहा। सड़क का निर्माण होने के बाद लगता था कि कुछ राहत की सांस मिलेगी, लेकिन यह सड़क दोनों उपनगरों को जोड़ने का कार्य करती है, इसलिए ट्रैफिक जाम बढ़ते जा रहा है। मेट्रो छः के काम के चलते जगह-जगह पर खुदाई और डाइवर्ट की गई सड़कों के कारण वाहन चालक फिर से पुराने आदि शंकराचार्य मार्ग का इस्तेमाल करने लगे हैं। पिछले कई वर्षों से JVLR road पर काम चलते रहने के कारण इस सड़क के पुलों की मरम्मत का कार्य भी रुका हुआ है। वैसे मेट्रो छः योजना का कार्य अंतिम चरण में पहुंच चुका है, इसलिए इस मार्ग पर बढ़ते भार को देखते हुए पुलों का इमरजेंसी कार्य और आवश्यक रखरखाव का कार्य भी शुरू हो गया है। mumbaitrafficpolice ने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर मिलिंद नगर पुल के काम के बारे में जानकारी देते हुए कहा, जोगेश्वरी रोड पर मिलिंद नगर में पुल के इमरजेंसी और आवश्यक रखरखाव कार्य के कारण vikroli लिंक रोड उत्तर और दक्षिण दोनों मार्गों पर यातायात का आवागमन धीमा हो गया है, लेकिन यात्रियों को अपने मंजिल तक जल्द से जल्द पहुंचने के लिए वैकल्पिक मार्गों का उपयोग करने के लिए आग्रह किया जा रहा है, जैसे eastern express highway, western express highway, Andheri Ghatkopar link road, Saki Vihar road, MIDC central road, Hiranandani link road, Santa Cruz Chembur link road और सायन बांद्रा लिंक रोड का उपयोग कर सकते हैं। धन्यवाद।